सबसे पहले तो बात कर-, करते हैं, देखिए progressive wave क्या होती है। सबसे पहले आता है progressive wave. Progressive wave नाम से लग रहा है आपको, जो लगातार प्रोग्रेस करती रहे, मतलब जो वेव हम क्रिएट करते हैं और लगातार मीडियम में आगे बढ़ती रहे उसको हम कहते हैं progressive wave. If we produce waves in a medium continuously, मतलब कंटिन्यूअसली हम वेव जो है प्रोड्यूस कर रहे हैं। If we produce waves in a medium continuously, the particles of the medium oscillate, the particles of the medium oscillate continuously with a constant amplitude. ये हम एक्सप्लेन करके लिखवा रहे हैं, इसको शॉर्ट में आप लिख सकते हैं अपनी लैंग्वेज में। The particles of the medium oscillate continuously with a constant amplitude. In this condition, in this condition, the disturbance, the disturbance produced in a medium called plane progressive wave. ठीक है, अब लिखिए displacement relation of progressive wave. जरा टेक्निकल रिलेशन है, ध्यान से समझिएगा। डिस्प्लेसमेंट रिलेशन या डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन जो भी लिखना चाहें, displacement relation for progressive wave, displacement relation for, देखो plane progressive wave कहें या प्लेन हार्मोनिक वेव कहें, बात वही है, ठीक है, या प्रोग्रेसिव हार्मोनिक वेव कहें, उसको कंफ्यूज मत होइएगा। For plane progressive wave, plane progressive wave. भाई देखिए डिस्टर्बेंस अगर मान लिया उसमें हार्मोनिक, हार्मोनिक हमने क्या बताया था, जिसमें पार्टिकल एक पॉइंट के इधर उधर ऑसिलेट करता रहता है, तो लॉन्गिट्यूडनल वेव और ट्रांसवर्सल वेव दोनों में यही तो होता है ना। जब ट्रांसवर्सल वेव चलती है, मान लिया ऐसे चल रही है आगे लगातार ऐसे, तो ये पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन के इधर उधर ऑसिलेट करता ही नहीं करता है, perpendicularly to the direction of propagation of wave करता है ना। तो ये, ये अगर हम कहें कि हार्मोनिक वेव है तो क्या दिक्कत है, अगर मान लिया, अ, स्प्रिंग में जैसे ऑसिलेशन होता है, ये ऑसिलेशन होता है, तो स्प्रिंग का कोई भी एक छल्ला ले लीजिएगा, वो भी तो अपनी मीन पोजीशन के इधर उधर ऑसिलेट करता है, तो वो भी हार्मोनिक वेव है। तो उसको progressive wave कहें या प्रोग्रेसिव हार्मोनिक वेव कहें, बात वही है, क्योंकि इसमें सभी में जो मीडियम पार्टिकल्स हैं वो अपनी मीन पोजीशन के इधर उधर लीनियर ऑसिलेशन करते हैं। ठीक है, अब जरा समझने की कोशिश करिएगा, थोड़ा सा टेक्निकल है ये, ठीक है, समझ, समझाने की मैं कोशिश कर रहा हूं, जरा समझिएगा। हमने कहा सपोज एक वेव लगातार आगे बढ़ रही है और v is the speed, या ये है direction of propagation of wave, ये है direction of propagation of wave, ये वेव के चलने की डायरेक्शन है और हमने उसकी वेलोसिटी मान ली है स्मॉल v। देखो यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक पार्टिकल वेलोसिटी होगी और एक वेव वेलोसिटी होगी। ठीक है, जैसे मैंने एक रस्सी को लिया और रस्सी में ऐसे डिस्टर्बेंस क्रिएट किया, तो रस्सी जो लेके जा रही है वो वेलोसिटी कैसी है, रस्सी वेव लेके जा रही है वो वेव वेलोसिटी है, लेकिन हो ये रहा है जो पार्टिकल्स हैं वो अपनी जगह पर ऑसिलेट कर रहे हैं, वो पार्टिकल वेलोसिटी है। तो जरा वेव वेलोसिटी और पार्टिकल वेलोसिटी में कंफ्यूज मत होइएगा, अभी हम बात ये वेव वेलोसिटी की कर रहे हैं। ठीक है, अब जरा देखो वेव कैसे चल रही है। हमने माना ये हमने ओरिजिन मान लिया है, ये हमने ओरिजिन मान लिया। ओरिजिन मतलब मैं यहां से कंसीडर करना शुरू करूंगा, यानी यहां पर टाइम हम जो लेंगे वो कितना लेंगे, जीरो लेंगे। ठीक है, अब कोई वेव मान लिया चलती हुई यहां से ऐसे आई, ऐसे वेव यहां से चली। ठीक है, अब यहां वेव पहुंची, तो जब यहां वेव पहुंचेगी तो यहां का पार्टिकल ऑसिलेट करेगा, करेगा ना, नहीं हो सकता है यहीं पर रहे, हो सकता है ऑसिलेट करे। तो हमने माना कि सपोज ये पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा है और एट एनी टाइम टी इसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो वाई है। समझ में आ रही है बात हम क्या कह रहे हैं? मतलब ओरिजिन आप यहां ले रहे हो, यानी यहां पर जो एक्स है वो जीरो है, यानी ये जो डिस्टेंस एक्स है वो जीरो है, यानी यहां पर एक्स जीरो है। ठीक है, और जब वेव यहां पीछे से आई है <clears throat> इस पार्टिकल को डिस्टर्ब किया तो ये पार्टिकल ऑसिलेट करेगा इस प्रकार से। तो अगर मैं इस पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट y ले लेता हूं तो मैं इसका डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन बोलूंगा y is equal to A sine omega t। सही कह रहा हूं? यही तो हम बोलेंगे ना। तो थोड़ी सी कहानी लिखिएगा, थोड़ी सी कहानी लिखिएगा। Suppose, suppose a wave starts from the point O यहीं से वेव स्टार्ट होती है, यानी यहीं से आ-, पीछे से आ रही होगी कहीं से वेव, उसने इसको डिस्टर्ब किया होगा, या हमने हाथ में इसको पकड़ा है, इसको हिलाया है, तो ये भी हम कह सकते हैं दोनों तरीके से। तो आप चाहो तो इसके पीछे का पोर्शन मत दिखाओ, अगर आपको कंफ्यूज कर रहा हो तो। मैंने कहा वेव यहीं से स्टार्ट हो रही है, ऐसे स्टार्ट हो रही है। अब आप कहेंगे साहब इसको स्टार्ट कर रहे हो तो ये तो डिस्प्लेसमेंट जीरो है। अरे जब हमने रस्सी को उठाया होगा ऐसे तो डिस्प्लेसमेंट किया होगा, सही कह रहा हूँ नहीं कह रहा हूँ भाई? स्टार्ट यहाँ से कर रहा हूँ तो मैं ऐसे लेके खड़ा रहूँगा, रस्सी से कहूँगा स्टार्ट हो जाओ स्टार्ट हो जाओ, नहीं होगी ना, तो हमको इसको ऑसिलेट करना पड़ेगा ना। तो जब यहाँ से स्टार्ट करोगे तो आप ऑसिलेट भी तो करोगे। तो लिखिएगा suppose a harmonic wave start from O and travel with the velocity v with and travel with the velocity v along plus x direction, travel with velocity v, small v लिखिएगा, small v along plus x direction at any time t, at any time t the displacement of particle O, the displacement of particle O is given by y is equal to a sin omega t. देखिए अगर आप कोई और बुक देखेंगे तो वहां पर ऐसा लिखा होगा, कंफ्यूज मत होइएगा, y is the function of x comma t। जरा समझिएगा कह क्या रहे हैं, इसका लॉजिक समझिएगा। देखो जब वेव चल रही है तो इसमें क्या-क्या चेंज हो रहा है। एक तो वेव की या ओरिजिन से डिस्टेंस चेंज हो रही है और अलग-अलग टाइम पर वेव का अलग-अलग डिस्प्लेसमेंट है। यानी डिस्प्लेसमेंट जो y, y की मैं बात कर रहा हूं और वेव आगे बढ़ रही है, मतलब डिस्प्लेसमेंट ऑफ ईच पार्टिकल किस पर डिपेंड कर रहा है, यहां से दूरी पर डिपेंड कर रहा है और यहां से टाइम पर डिपेंड कर रहा है। तो हम लिखेंगे y x कामा टी। समझ में आ रही बात, ये लिखने का तरीका। तो यहां पर भी हम अगर लिखना चाहें तो हम लिखेंगे y, काटिएगा नहीं इसको, y zero comma t। Zero comma t मतलब हम यहां पर हैं और यहां से x की डिस्टेंस कितनी है, जीरो है, क्योंकि हमने ओरिजिन मान रखा है। और यहां t टाइम पे इस पार्टिकल का जो ऑसिलेशन है, जो डिस्प्लेसमेंट है वो y है, is equal to a sine omega t. ये x जीरो कामा टी लिखिए ना लिखिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम बता इसलिए रहे हैं कि मान लें कहीं लिखा हुआ हो तो कंफ्यूज मत होइएगा, इसका मतलब क्या होता है। समझ में आई यहां तक बात?
अब जरा समझिएगा, जब ये वेव यहां से स्टार्ट होगी तो धीरे धीरे जब वेव आगे बढ़ेगी तो आगे के पार्टिकल ऑसिलेट होंगे, नहीं होंगे? आगे के पार्टिकल ऑसिलेट होंगे। जैसे एक एग्जाम्पल समझिएगा, एक चटाई बिछा दीजिएगा, आपने टॉम एंड जेरी सुन देखा होगा नाटक, टॉम एंड जेरी एक आता था ना, आता होगा, हम तो नहीं देख पाते, देखा है ना, चूहा देखा ना उसमें, हमने बताया इसलिए दिया क्योंकि प्रैक्टिकली आप चूहा छोड़ नहीं सकते। तो अगर एक आप मैट बिछा दीजिएगा, थोड़ा हल्की मैट बिछाइएगा, उसके अंदर चूहा छोड़ दीजिएगा, तो वो क्या करेगा, वो ऐसे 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 चलेगा ना आगे, तो ये, ये कैसी वेव बनेगी, यही तो वेव बनेगी। तो जैसे जैसे वो चूहा आगे बढ़ेगा वैसे वैसे वेव आगे बढ़ेगी। तो अभी यहां हमने टॉम, टॉम था चूहा कि जेरी चूहा था? जेरी हमें नहीं मालूम, मतलब टॉम एंड जेरी सुना है, देख, चलिए चलिए जेरी, मैंने जेरी को यहां छोड़ा है। अब जेरी यहां पर जब गया है तो ये जो चटाई है ऑसिलेट हुई है, ठीक है। अब जेरी आगे बढ़ता बढ़ता यहां पहुंच गया, अब जरा यहां पर एक्स डिस्टेंस पे पहुंच गया है और यहीं के डिस्प्लेसमेंट के बारे में हमको बात करनी है। बस ये बात जरा समझ लीजिएगा, ये बात बहुत प्रैक्टिकल चीज है, ध्यान से समझोगे तो समझ में आएगा। जरा समझिएगा, यहां ये जो वेव है वो we speed से चली है, यहां से यहां तक आने में, यहां से यहां तक आने में वेव को कितना टाइम लगा? एक्स डिस्टेंस जाना है और we speed से गई है, तो यहां से यहां तक आने में कितना टाइम लगा, यानी एक्स वाई वी लगा। यानी कि अगर हम जरा समझिएगा थोड़ा बस प्रैक्टिकल, अगर हम कहें भाई ये जो पार्टिकल है ना इसकी सिचुएशन इस समय क्या है, तो आप कहेंगे इसकी सिचुएशन इस समय वही है जो एक्स अपान वी सेकेंड पहले पार्टिकल ओ की थी। होता ही नहीं होता है। क्लास में जब पनिशमेंट मिलता है तो पहला स्टूडेंट पीटा जाता है और फिर दूसरा, तीसरा, चौथा। तो जब चौथा स्टूडेंट पीटा जाता है तो चौथा वाला सोचता है कि मेरी पोजीशन वही होने वाली है जो थोड़ी देर पहले, 10 मिनट पहले, पहले वाली की थी, तो इसकी पोजीशन वही होगी जो एक्स अपान वी सेकेंड पहले ओ पॉइंट की थी। समझ में आई बात नहीं आई है? यानी कि, यानी कि, यानी कि, यानी कि अगर मैं ओ पार्टिकल, जरा समझिएगा, ओ पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट जो हम जानते हैं वो t minus x upon v second पहले निकाल लीजिए, तो ये वही पोजीशन होगी जो पी की होगी, नहीं होगी। यानी अगर टाइम की जगह हम t minus x upon v लिख दें ओ पार्टिकल के लिए, तो इस सेकंड पहले, इतने सेकंड पहले इसकी यही सिचुएशन तो नहीं होगी जो इसकी इस समय है। सही कह रहा हूं मैं? यानी अगर मैं t की जगह ये रख दूं, ये साइन ए, तो डिस्प्लेसमेंट वही होगा नहीं होगा p का? यानी p का इस समय डिस्प्लेसमेंट वही है जो t minus x upon v। देखो फिर समझिएगा, ये after time t displacement y था, किसी टाइम आफ्टर टाइम ना कहिए, किसी टाइम टी पर इस पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट जो था वो वाई था, जब हमने हाथ पे पकड़ के ऐसे ऐसे उस रस्सी को हिलाया था। थोड़ा सा रिस्पॉन्ड करते रहिएगा। तो यानी कि जब ये वेव आगे बढ़ती बढ़ती यहां आई होगी तो यहां पर उसको यहां से यहां तक पहुंचने में लगा एक्स अपॉन वी सेकेंड, इतना टाइम लगा। इसका मतलब इस पार्टिकल की पोजीशन वही है इस समय जो एक्स अपान वी सेकेंड पहले पार्टिकल ओ की थी। सही कह रहा हूं मैं? यानी अगर मैं पार्टिकल ओ में टी की जगह t minus x upon v लिख देता हूं तो वही डिस्प्लेसमेंट मिलेगा जो इस समय पी का है। ठीक है, ठीक कह रहा हूं, हैं? देखो ये हम डिस्टेंस के और वेलोसिटी के हिसाब से लिख रहा हूं, कहीं कहीं पर फेस के हिसाब से लिखा जाता है, ठीक है, वो हम बाद में भी बताएंगे। लिखिए जरा कहानी। Let, let at distance x there, there is a particle P. Let at distance x there is a particle P, there is a particle P, and the time taken by the wave to reach up to P is x upon v. Time taken by the wave to reach the point P is x upon v second from O, x upon v second from O. यानी कि अगर मैं कहूं, देखिए थोड़ी लैंग्वेज लिखवाता हूं मैं, अगर मैं कहूं कि displacement of the particle P, displacement of the particle P निकालना है, particle P at time T कितना होगा, तो आप कहेंगे ये एक्चुअली में होगा displacement of particle O at x minus sorry T minus x upon v second earlier. सही कह रहा हूं मैं? ये पॉइंट समझ में आई, बात नहीं आई? अभी ना समझ में आए तो दूसरी तरीके से मैं समझा सकता हूं। ये पॉइंट समझ में आ गया आपको? कोई रिस्पॉन्स दीजिए। देखिए यही बस आपको पकड़ना है और सब हो गया proof. And given by y is equal to a sine omega t minus x upon v. तो ये डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन होगा पार्टिकल पी का। समझ में आई बात?
तो y is equal to A sine, इस ओमेगा को अंदर ले जा रहे हैं, omega t minus omega x upon v। अब देखो इसको थोड़ा चेंज किया गया है, एस ओमेगा अपान वी को थोड़ा चेंज किया गया है। ओमेगा का नाम सुना है आपने, two n pi, two pi nu, frequency को न्यू से लिखते हैं ना, तो ओमेगा टू पाई न्यू होता है, न्यू ऐसे बनता है। वही टू एन पाई जो पढ़ते हैं, एन फ्रीक्वेंसी होती है, तो यहाँ वेव की फ्रीक्वेंसी को न्यू से रिप्रेजेंट किया जाता है। अच्छा, वी बराबर आपने एन लैम्डा पढ़ा है आपने, और एन यहाँ पर न्यू है, तो वी को लिखेंगे न्यू लैम्डा। तो यानी कि आपका एक रिलेशन आएगा टू पाई बाई लैम्डा, यानी कि ओमेगा अपॉन वी को हम लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं टू पाई बाई लैम्डा। देखो ये क्वेश्चन भी करेक्ट है, ठीक है। आपका न्यूमेरिकल कहाँ से लगेगा आप जाने, हो सकता है यहां से लगे, हो सकता है यहां से लगे, ये अलग-अलग फॉर्म बताने, बताए जा रहे हैं, अलग-अलग फॉर्मेट बताए जा रहे हैं, ठीक है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। ये डायग्राम बना लिया है ना, अच्छा बस ये स्टेटमेंट जो लिखा गया ये समझ में आना चाहिए। तो यानी कि ओमेगा अपान वी को हम लिख सकते हैं two pi by lambda. So y is equal to एक रिलेशन आया गया A sine omega t minus x upon two lambda, sorry two pi by lambda नहीं, two, two pi x upon lambda. ये टू पाई बाई लैम्डा को मान लिया गया है के, तो ये आ जाएगा A sine omega t minus k x. ये plane progressive wave की नोन इक्वेशन है। जहां भी plane progressive wave की इक्वेशन लिखी होगी वहां पर लिखा होगा y is equal to A sine omega t minus k x. तो k का नाम याद रखिएगा, <coughs> k का नाम क्या है, टू पाई बाई लैम्डा। K का नाम क्या है, ओमेगा अपान वी, ध्यान रखिएगा, मतलब ओमेगा अपान वी भी ध्यान रखिएगा। तो ये टू पाई बाई लैम्डा है, ये plane progressive wave की इक्वेशन है। अब इसका और फॉर्मेट चेंज करो और करके बस y is equal to A sine. अच्छा, अब आप कहेंगे ये बताइए कि इसको ओमेगा अपान वी लिखने की जरूरत क्या थी? जरूरत तो इसलिए थी क्योंकि बुक में लिखा, हम करें क्या। दूसरी जरूरत ये थी कि ये टाइम था, तो मैं चाहता था ये जो ओमेगा यहां लिखा है वो भी टाइम का फैक्टर होता है। आपने पढ़ा ओमेगा को टू पाई बाई टी लिखते हैं, और एक्स डिस्टेंस है और लैम्डा भी डिस्टेंस है, इसलिए डिस्टेंस के साथ डिस्टेंस और टाइम के साथ टाइम केवल थोड़ा सा एडजस्ट किया गया है, और कोई मतलब यहां पर नहीं है। अच्छा, ओमेगा को हम टू पाई बाई टी लिख सकते हैं, into small t minus और k की value two pi by lambda into x हो गया। हम चाहें तो यहां से टू पाई कॉमन ले सकते हैं, तो एक रिलेशन और आएगा a sine two pi t by T minus x by lambda, ये भी एक रिलेशन आ सकता है, ये भी डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन है। अलग अलग फॉर्मेट बताए जा रहे हैं आपको, इक्वेशन तो यहीं यहीं पे आ गई थी आपकी, अब वो अलग अलग फॉर्मेट के हिसाब से एडजस्ट किया जा रहा है। ठीक है, तो ये आपका plane progressive wave की डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन है। डिस्प्लेसमेंट किसका हो रहा है? वेव का हो रहा है। ये जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ये किसका हो रहा है? <coughs> वेव का हो रहा है कि पार्टिकल का हो रहा है? लेकिन ये जो वेलोसिटी है वी ओ, ये किसकी है? ये वेव की है। तो जब मैं y को डिफ्रेंशिएट करूंगा टाइम के रिस्पेक्ट में, तो उस समय जो वेलोसिटी मिलेगी वो किसकी मिलेगी, वेव की या पार्टिकल की? हाँ, ये ध्यान रखिएगा, यहां पर एक वेव स्पीड है, एक पार्टिकल स्पीड है। हम बोल रहे हैं हमारी बात आप तक जो पहुंच रही है वो तो माध्यम दूसरा है, वो अलग की बात है। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रूप में हम आप तक पहुंच रहे हैं। ई एम ए पढ़ी, आप पढ़ेंगे इंटरमीडिएट में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रूप में हम आपके, आपके पास पहुंच रहे हैं, जो बेतार मीडियम से जाती है, विदाउट एनी मीडियम। मीडियम है अलग की बात है, लेकिन अगर ये स्पेस में भी जा सकती है। अगर मेरा मोबाइल सैटेलाइट मोबाइल होता तो ये आवाज़ हमारी सैटेलाइट में जाती है और सैटेलाइट से आप तक पहुंचती, लेकिन ये आवाज़ हमारी टावर टू टावर जा रही है। ये ध्यान रखिएगा, ये आवाज़ हमारी सैटेलाइट में जा रही है, ये हमारी आवाज़ टावर में जा रही है और टावर से रिफ्लेक्ट होकर के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रूप में जा रही है, तो वो आगे पढ़ाई जाएगी। तो यहाँ वाई डिस्प्लेसमेंट पार्टिकल का है और ये जो v है ये वेलोसिटी वेव की है, यानी जिस स्पीड से वेव जा रही है। एक नोट लिखिए, एक नोटिंग इसमें बनाइए। अगर यही वेव निगेटिव एक्स डायरेक्शन में चल रही होती तो इसमें क्या चेंज होता? बस प्लस जगह माइनस जाता। लिखिए, if the wave is travelling along minus x direction, if wave is travelling along minus x direction, then its displacement equation is given by, then its displacement equation is given by, यही लिख लीजिएगा लास्ट वाली, और यहां पर प्लस बना दीजिएगा। ये लास्ट वाली लिखिएगा, y is equal to a sin 2 pi t by t plus x by lambda.
अब देखिए अगर एक वेव चल रही है, ये नोट कर लिया ना, इसको हम रब करेंगे, हम पहली वाली लिखेंगे माइनस, ये तो नोट में आपने प्लस लिखा। देखिए अगर एक वेव दूसरी चल रही है, इस ये आगे चल रही है, वो पीछे चल रही है, दीदी रुको हम भी आ रहे हैं, दीदी द-, भागो नहीं, रुको हम भी आ रहे हैं पीछे से, तो वो पीछे पीछे आ रही है, वैसी वेव है लेकिन पीछे पीछे आ रही है, ठीक है। ये भी हो सकता है वो आगे चल रही हो इससे। तो अगर दूसरी कोई वेव होगी जो इसके या तो थोड़ा सा आगे है या थोड़ा सा पीछे है, तो उसकी इक्वेशन क्या होगी? उसकी यही होगी, केवल यहां पर प्लस माइनस फाइव बढ़ या घट जाएगा। समझ में आ रही बात? तो एक नोट लिखिएगा, if phi is the phase difference, phi, if phi is the phase difference between two waves, between two waves, then, then the displacement equation is given by y is equal to a sin, देखिए ओमेगा टी माइनस के एक्स, यही वाली लिख रहे हैं पहली वाली, ये, ये वाली, और प्लस माइनस फाइव इसमें और जुड़ जाएगा बस। या तो वो आगे इससे चल रही है या तो वो इससे पीछे चल रही है, बस, या तो साथ चल रही है, साथ होगी तो फाइव जीरो हो जाएगी। अब देखिए बहुत टेक्निकल चीज हम बताने जा रहे हैं, relationBetweenPhaseDifferenceAndPathDifference, relationBetweenPhaseDifferenceAndPathDifference पहले समझ लीजिए फिर हम बात करते हैं। थोड़ा टफ नहीं है, ध्यान रखिएगा, टफ वर्ड अपने दिमाग से हटा दीजिएगा, बस सब्जेक्ट को एंजॉय करिए तो सब्जेक्ट अच्छा लगता है। देखो <coughs> कैसे बता रहे हैं एंजॉय करिए, फिजिक्स का एंजॉय की जाती है, फिजिक्स मैथ को एंजॉय थोड़ी किया जाता है। जरा समझिएगा, पहले एक वेव समझिएगा मैं कहना क्या चाहता हूं। एक वेव यहां से यहां गई, आप यहां हैं, हम यहां हैं, हम जीरो एंगल पर हैं, नहीं हम तो यहां थे ना, हम टू पाई एंगल पे हैं। हमारे और आपके बीच में कितना एंगल का चेंज है? टू पाई का, टू पाई का है ना। तो ये जो एंगल का चेंज हो रहा है इसी को हम कहते हैं फेज चेंज, ठीक है। यहां से यहां तक की डिस्टेंस क्या होती है? लैम्डा, पाथ वेवलेंथ पढ़ा होगा आपने।
पढ़ा है ना wavelength, the distance travelled by the wave in one oscillation. तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक ऑसिलेशन कंप्लीट हो चुका है, ये लैम्डा है। आप यहाँ हैं, हम यहाँ हैं। आपने कहा कि हम आपसे टू लैम्डा डिस्टेंस पर हैं, तो हम कहेंगे हमारे आपके बीच में phase difference टू पाई है, path difference लैम्डा है। कह सकता हूं मैं? यहां से यहां तक टाइम हमको लगा टी, आप जीरो टाइम पे थे, हम टी सेकेंड बाद यहां पहुंचे। हमने कहा हमारे आपके बीच में time difference टी है। आप भी वही हैं, हम भी वही हैं, कहने के तरीके अलग हैं। हमने कहा कि हम आ, हमारे आपके बीच में phase difference टू पाई है, हमने कहा हमारे आपके बीच में time difference टी है, हमने कहा हमारे आपके बीच में path difference लैम्डा है। तीनों बातें सेम हैं, लेकिन रिलेशन हम निकालना चाहते हैं कि time difference और path difference और phase difference में रिलेशन क्या होता है। तो लिखिए relationBetweenPhaseDifferenceAndPathDifference, relationBetweenPhaseDifferenceAndPathDifference। इसको दो तरीके से हम बता रहे हैं, आपकी plane progressive wave से प्रूफ करके भी बता रहे हैं, और दूसरे तरीके से मैं यूनिटरी मेथड से, यूनिटरी जानते हो ना, यूनिटरी मेथड पढ़ा है आपने, <clears throat> नाम मत बोल देना, पढ़ा है ना। क्या मेथड होता है कि मम्मी ने कहा पाँच किलो चीनी ले आओ, तो आप दुकानदार से पूछते हैं एक किलो चीनी का दाम क्या है, तो आप पाँच से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये होता है ना। और दुकानदार कम नहीं है, दुकानदार ने कहा सात किलो चीनी का दाम सात सौ रुपया है, तो आपको पाँच किलो चाहिए, तो आप क्या करते हैं कि सात किलो चीनी का दाम सेवन हंड्रेड, एक किलो का दाम, और स्टूडेंट करेगा क्या, नहीं नहीं नहीं, मो-, आज के समय का स्टूडेंट क्या करता है, वो निकालता है मोबाइल, कहें ये <laughs> भाई साहब इतने रुपए हुए, पाँच सौ हुए। वो ऐसे नहीं गुणा भाग करता, वो हर चीज़ गूगल सर्च करता है तत्काल। कहो बोल दे the cost of seven hundred is seventy seven K G sugar, what will be cost of five K G, तो गूगल सर्च करके देगा। मैंने अक्सर देखा है स्टूडेंट को कि कोई चीज़ आप सोच रहे हो फट से बोलेगा सर गूगल में देख लो। अब प्रॉब्लम नाइन्टी परसेंट तो आप गूगल में सर्च करते हो, टेन परसेंट अपना दिमाग लगाते हो, तो एग्जाम में जाके क्या करोगे, टेन परसेंट ही दिमाग चलेगा। इसलिए गूगल सर्च नहीं, यूनिटरी मेथड आपने पढ़ा है, ठीक है, बिना कैलकुलेटर के कैलकुलेट करिएगा, जरा समझिएगा। लिखिए relationBetweenPhaseDifferenceAndPhaseDifference। देखो ध्यान से, सावधान। We know that the displacement equation, the displacement, the displacement equation of plane progressive wave, plane progressive wave y is equal to A sine omega t minus k x. <clears throat> जरा समझिएगा, इसमें कौन है जो इस वेव की पोजीशन को चेंज कर रहा है, किस पर डिपेंड कर रही है वेव की इक्वेशन? इस पर कर रही है ना, एंगल पर ही कर रही है। एंगल चेंज होगा तो y चेंज होगा, y चेंज होगा तो वेलोसिटी चेंज होगी, सब कुछ चेंज हो जाएगा। यानी ये वेव कुल मिलाकर के इस एंगल पर डिपेंड कर रही है, हैं? तो यानी कि द फेज जो होगा, the phase of the wave, phase of the wave वो क्या होगा, phi is equal to omega t minus k x, ये इसका फेज होगा। पहले तो हमने बताया कि किसी वेव का फेज क्या होता है। <clears throat> फेज का मतलब होता है वो वैल्यू जिस पर उस वेव की पूरी कंडीशंस डिपेंड करती है। ठीक है, आपकी हमने बताया था, आपको याद होगा, वो कला वर्ड हमने बताया था। ठीक है, हम बार-बार नहीं बताएंगे, वो बार-बार बताने से वो चीज़ फिर दमदार नहीं रहती है। इसके एंगल पर y डिपेंड करता है, y पर वेलोसिटी डिपेंड करती है, वेलोसिटी पर एक्सेलरेशन डिपेंड करता है, एक्सेलरेशन पर फोर्स डिपेंड करता है, फोर्स पर एनर्जी डिपेंड करती है, यानी वर्क डिपेंड करता है। तो कुल मिलाकर सब कुछ दारोमदार किस पर है, इस एंगल पर है ना। तो ये तो फेज है। अब जरा अपनी हेडिंग देखिए क्या हमने ल-, लाया है। हमने लाया है phase difference and, phase difference and क्या बोला है, पाथ की टाइम, path difference. जरा समझने की कोशिश करिएगा। <clears throat> ये क्या है, ये किसी टाइम टी पर एक पार्टिकल था जो एक्स डिस्टेंस पर था। किसी टाइम टी पर एक पार्टिकल था जो एक्स डिस्टेंस पर था। टाइम आप फिक्स रखते हैं, आप एक वेव देख रहे हैं, टाइम फिक्स है आपका, टाइम आप चेंज नहीं कर रहे हैं। आप यहां खड़े हुए हैं, हम थोड़ी दूर पर आप पे खड़े हुए हैं, थोड़ी थोड़ी दू-, दूरी पर हैं। आपने कहा 10 बजे हमने देखा एक वेव आई या एक हमको बड़ी तेज साउंड सुनाई पड़ी और बड़ी तेज लाइटिंग दिखाई पड़ी हमको। हमने कहा 10 बजे हमने भी देखा था, साउंड तो नहीं सुनाई पड़ी, लाइट दिखाई पड़ी। क्यों? क्योंकि हम आपसे थोड़ा शायद दूर खड़े हुए थे, लेकिन दोनों सेम टाइम पे उस वेव को देख रहे थे। हम, आपके पास लाइट वेव और साउंड वेव दोनों पहुंची, हमारे पास केवल लाइट वेव पहुंची। यानी कि सेम टाइम पे उस वेव की अलग-अलग पोजीशन थी, नहीं थी। मतलब टाइम क्या था, टाइम सेम था, लेकिन वेव के एक्स अलग-अलग थे। तो हमने मान लिया let at any time t, at any time t phi one and phi two be the phase of particles at distance x1 and x2। ये बात समझ में आ रही नहीं आ रही है? सेम टाइम पे 10 बजे दो लोग अलग-अलग पोजीशन पे खड़े होकर के कोई वेव देखते हैं, उनको लगता है कि इसका फेज फाइव वन है, इसका फेज फाइव टू। दूसरी तरीके से समझिएगा, ये वेव लगातार आगे बढ़ रही है, पीछे से वेव और आ रही है, डिस्टर्बेंस हो रही है। आप यहां खड़े हैं, हम यहां खड़े हैं, थोड़ा अलग हो जाते हैं, हम यहां खड़े हो जाते हैं। आपने देखा इस वेव को, हमने भी, हमने देखा इस पार्टिकल को, आपने इस पार्टिकल को देखा, हमने इस पार्टिकल को देखा, ठीक है। हमने दोनों एक सेम टाइम पे देख रहे हैं क्योंकि डिस्टर्बेंस तो लगातार क्रिएट हो रहा है। आपने 10 बजे देखा इस पार्टिकल को, मैंने भी 10 बजे इस पार्टिकल को देखा। हमने कहा ये पार्टिकल यहां से एक्स वन डिस्टेंस पे था, आपने कहा ये पार्टिकल यहां से एक्स टू डिस्टेंस पे था। आपने कहा इस पार्टिकल को जब हमने देखा था तो वेव जो है वो 270 डिग्री एंगल से घूम गई थी। हमने कहा जब हमने इस पार्टिकल को देखा था तो वेव मान लिया 300 डिग्री से घूम गई थी। तो अलग-अलग डिस्टेंस पर सेम टाइम पर दो पार्टिकल के अलग-अलग फेज थे। समझ में आ रही बात? सेम टाइम पे दो पार्टिकल्स अलग-अलग पोजीशन से देखे जा रहे हैं। क्लास में हम यहां खड़े पढ़ा रहे हैं, आप यहां बैठे हैं, एक स्टूडेंट थोड़ा दूर बैठा हुआ है। सेम टाइम पे हमारी वेव आप तक पहुंचेगी, उस तक पहुंचेगी, सेम टाइम पे हम देख मार्क कर रहे हैं, ठीक है। और आपने कहा कि जो वेव आप तक पहुंची है उसका फेज फाइव वन था, जो कि एक्स वन डिस्टेंस पर आप थे, और दूसरा स्टूडेंट जो पीछे बैठा था वो कहेगा एक्स टू डिस्टेंस पर जो वेव पहुंची उसका फेज फाइव टू था। तो सेम टाइम पे दो स्टूडेंट अलग-अलग पोजीशन पे अलग-अलग पार्टिकल्स के अलग-अलग फेज देख रहे थे। समझ में आ रही बात? ठीक। तो हमने क्या कहा कि at any, at any time T क्या फिक्स कर दिया हमने, टाइम फिक्स कर दिया। सेम टाइम 10 बजे आप देख रहे थे। Phi one and phi two be the phase of particles at distance x one and x two. अच्छा, अभी चिंता मत करिएगा, शॉर्टकट भी हम बता देंगे, लेकिन जब आपको एग्जाम में आएगा तो पूरा डिटेल लिखना पड़ेगा। सो फाइव वन जब लिखेंगे आप, यहां पर लिखेंगे फाइव वन, तो आएगा omega t minus k x one, और जब फाइव टू लिखेंगे तो आएगा omega t minus k x two. जब निकालेंगे phase difference तो आएंगे phi two minus phi one. किसी किसी को माइनस कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तब इसका माइनस करोगे तो आएगा k x one minus x two. ये हो गया आपका डेल्टा फाई, और के की वैल्यू अभी हमने क्या बताई है, टू पाई बाई लैम्डा, तो two pi by lambda into delta x. तो ये रिलेशन हो गया phase difference is equal to two pi by lambda into path difference. समझ में आई बात, प्रूफ समझ में आया?
ये डेरिवेशन समझ में आया कि नहीं आया? ये फाई था, एक्स वन और एक्स टू डिस्टेंस पर हमने फाई वन फाई टू मान लिया और बाद में दोनों को माइनस कर दिया, तो ये phase difference, ये path difference. समझ में आई बात? तो क्या रिलेशन आया आपका? Phase difference is equal to, phase difference is equal to two pi by lambda into path difference. ये रिलेशन हमने प्रूफ किया। जब हमें बहुत ज़रूरत पड़ेगी न्यूमेरिकल में, क्विक हमको हमारे दिमाग में क्लिक नहीं करेगा, उस समय के लिए यूनिटरी मेथड होता है, ठीक है। अब लिखिए phase difference and time difference. तो आप लिखेंगे let at any distance x, distance fix कर दीजिएगा, at any distance x phi one and phi two be the phase difference of particle at time t one and t two, but time change हो जाएगा, डिस्टेंस वही रहेगी। Particles at time t one and t two. अब देखिए फाई वन क्या होगा, omega t one minus k x, और फाई टू क्या होगा, omega t two minus k x. और जब phi one minus phi two करोगे तो यहां पर आएगा t one minus t two, x cut जाएगा, तो ये होगा डेल्टा टी। तो ये आ गया phase difference बराबर, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, माइनस करके दिखा दीजिए, चेंज हो रहा है यहाँ पर। जब इसको माइनस करोगे, phase difference निकालोगे, phase difference तो आएगा phi two minus phi one is equal to omega t one minus t two, t two minus t one, t two minus t one. तो delta phi is equal to two pi by T into delta T, ये रिलेशन आएगा। तो ये आएगा two pi by T into time difference, time difference. अब मैं यूनिटरी मेथड बता रहा हूं। यूनिटरी मेथड केवल आपके न्यूमेरिकल के समय, जिस समय आपको फार्मूला याद नहीं आ रहा है कि भाई क्या सर ने बताया था, उस समय के लिए है। और आप कहेंगे जो आप बताने जाओ ये भी नहीं याद आया तो, तो छोड़ दीजिए फिर उसको, जरा समझिएगा, सावधान। फेज का मतलब एंगल, पाथ मतलब डिस्टेंस, टाइम मतलब टाइम। देखो यहां से लेकर के यहां तक पार्टिकल एक गया, अभी हम बता चुके हैं कि यहां से यहां तक ये टाइम है, यहां से यहां तक ये फेज है, यहां से यहां तक एक लैम्डा है, ठीक है। अब मैं पहले बताने जा रहा हूं phase difference and path difference. मतलब फेज का मतलब मैं एंगल लूंगा और पाथ का मतलब मैं लैम्डा लूंगा। अब देखो यहां से यहां तक का एंगल डिफरेंस कितना है, क्विक बोलिए, यहां से यहां तक एंगल डिफरेंस कितना है, यहां से यहां तक डिस्टेंस कितनी है। यानी आप कहेंगे जब phase difference 2 पाई है तो path difference लैम्डा है, बोल सकता हूं मैं। तो आप लिखेंगे कि when phase difference is 2 pi, 2 pi, then path difference माने दूरी का डिफरेंस है lambda. When phase difference is 1, is 1, then path difference lambda upon 2 pi. और when phase difference is phase difference delta phi, then path difference is lambda upon 2 pi into delta phi. यह है path difference, यानी इसी को हम डेल्टा एक्स कह सकते हैं। सही कह रहा हूं मैं? तो डेल्टा फाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, 2 pi by lambda into delta x आएगा। कहेंगे time difference. अगली हेडिंग होगी phase difference and time difference. हम यूनिटरी मेथड लगा रहे हैं, time difference. अब मैं दूरी नहीं ले रहा हूं, टाइम ले रहा हूं। हमारे आपके बीच में एंगल का डिफरेंस 2 पाई और टाइम का डिफरेंस टी। देखो जब phase difference 2 पाई था then time difference कितना था, कैपिटल टी था। और जब phase difference 1 है तो टाइम कितना हो जाएगा, कैपिटल टी बाई 2 पाई। और जब phase difference 2 पाई होगा तो capital T by 2 pi into delta phi, यही time difference है। तो time difference का फार्मूला यह आएगा 2 pi by T into delta T. सही समझ में आई बात? अभी हम प्रूफ यही तो कराए हैं कि phase difference is equal to 2 pi by T into delta T. Velocity and acceleration, velocity and acceleration, velocity and acceleration of the particle. Particle की बात मैं कर रहा हूं, वेव की बात नहीं कर रहा हूं। वेव तो कुछ नहीं होती है ना भाई, मेन तो पार्टिकल होता है जो ऑसिलेट करता है, वो अपनी एनर्जी को ट्रांसफर करता है पड़ोस के, के पार्टिकल को, तभी वेव चलती है। अगर वो पार्टिकल आप ऑसिलेट करे और बोले हम एनर्जी बगल वाले को नहीं देंगे दादा, चाहे जो हो, तो दादा चाहे इतना चिल्लाते रहें लेकिन दादा की आवाज़ आप तक नहीं पहुंचेगी।
तो पार्टिकल एनर्जी ऑसिलेट मतलब ट्रांसफर कर रहा है, तो उसकी वेलोसिटी हम निकालने जा रहे हैं। तो लिखिएगा velocity and acceleration of a particle in a progressive wave. देखो ध्यान से, we know that, we know that the displacement equation of plane progressive wave, तो केवल progressive wave लिखो तब भी चलेगा, plane progressive wave y is equal to, अभी लिखिएगा नहीं, a sine omega t minus k x, अभी लिखिएगा नहीं, एक मिनट। यहां पर वेरी, अच्छा आप लोगों ने डिफरेंशिएशन पढ़ा है, अच्छा यहां पर वेरिएबल कौन है, कौन चेंज हो रहा है, दोनों चेंज हो रहे हैं ना, x भी चेंज हो रहा है और t भी चेंज हो रहा है, ठीक है। तो देखिए जब दो चेंज होते हैं, अब थोड़ा सा दो तरीके से मैं बता रहा हूं, अगर आप किसी इंजीनियरिंग बुक में पढ़ेंगे तो चेंज होगा वहां पर, तो वहां के लिए मैं बता रहा हूं आपको, बताऊंगा यहीं पर। देखो ध्यान से, जब दो चीजें चेंज होती हैं और किसी एक के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया जाता है तो उसको कहा जाता है पार्शियल डिफ्रेंशिएशन। क्या कहते हैं उसको? Partial differentiation. और जैसे मान लिया जब y को t के रेस्पेक्ट में करना है तो डेवर y अपान डेवर t बोलेंगे हम। ये जो है ना, ये डेवर कहलाता है, कंफ्यूज मत होइए, देवर नहीं है वो, अपने जो भाभी जो कहते हैं वो देवर नहीं डेवर है, कुछ लोग इसको डेल कहते हैं, लेकिन डेल एक्चुअली में मैथमेटिक्स में ये बनता है, इसलिए डेल इसको कहते नहीं है, इसको डेवर कहा जाता है। तो इसको हम डेवर यूज करेंगे कब, क्योंकि यहां पर दो वेरिएबल हैं और मुझे एक के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, इसलिए मैं यहां पर डेवर का इस्तेमाल कर रहा हूं, क्योंकि पार्शियल डिफ्रेंशिएशन हो रहा है। कंफ्यूज तो नहीं है आप? जहां पर दो या दो से अधिक फंक्शन वेरी करते हैं तो किसी एक के रेस्पेक्ट में अगर डिफ्रेंशिएट करना है तो डेवर वर्ड यूज करेंगे, और जब टाइम के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एक्स को कांस्टेंट मानेंगे। तो लिखिए we know that the displacement equation of plane progressive wave, अब ये एक्स टी बना दीजिएगा, y x t is equal to a sine omega t minus x, where देखो जहां पर कोई फार्मूला वी नो दैट से चलता है वहां पर फार्मूले का एक्सप्लेनेशन लिखना पड़ता है, where omega is equal to two pi by capital T and k is equal to two pi by lambda. अब आपको वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल निकालना है, वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल, तो आप चाहो तो d y by d t लिख दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जहां मैं डेवर लिख रहा हूं कंफ्यूज मत होइएगा, वो डी है, ठीक है। तो डेवर वाई अपान डेवर टी, ये वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल, इसको कैपिटल भी लिख दीजिएगा क्योंकि आपके फार्मूले में स्मॉल वी यूज हो चुका है। स्मॉल we क्या था? वेव वेलोसिटी। और मैं किसकी बात कर रहा हूं? Particle velocity. देखिए जब इसको टाइम के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे तो साइन का क्या होगा? Cos omega t minus k x, और ओमेगा टी का करोगे तो क्या आएगा? ओमेगा। तो A omega cos omega t minus k x, ये वेलोसिटी है, particle velocity of the progressive wave. अगर हम बात करें for maximum velocity, for maximum velocity ये वैल्यू मैक्सिमम होनी चाहिए क्योंकि यही वैल्यू चेंज हो रही है बार बार। और कॉस की मैक्सिमम वेलोसिटी वैल्यू क्या होती है? <clears throat> हाँ जीरो कौन बोला? अरे मैक्सिमम बोल रहा हूँ भाई। हाँ कॉस जीरो होती है, हाँ सॉरी, हाँ वो कॉस जीरो होती है ना। तो आप लिखेंगे मैक्सिमम वेलोसिटी कॉस की जो वैल्यू है omega t minus k x, ये वन होनी चाहिए। सो वी मैक्स क्या निकलेगा? ए ओमेगा। ये आपका मैक्सिमम वेलोसिटी का फार्मूला है। आपने सिंपल हार्मोनिक मोशन भी पढ़ा है, यहां भी वही चीज है, बस plane progressive wave है इसलिए हमने ऐसा लिखा है। इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, ये d y by d t भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, जब निकालेंगे acceleration of the particle, particle, particle not wave, मैं वेव की बात नहीं कर रहा हूं, वेव जब चल रही है जो रास्ते का पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा है उसकी बात मैं कर रहा हूं। एक्सेलरेशन ऑफ द पार्टिकल, ये कैपिटल वी लिख रहा हूं मैं। एक्सेलरेशन को आप चाहो तो ए तो आप लिख चुके हो, तो आप क्या कैसे लिखना चाहेंगे? अल्फा, <clears throat> अल्फा लिख दो। तो आप क्या करेंगे? डीवी डेवर वी बाई डेवर टी। ये v को हमने टाइम के रेस्पेक्ट में किया है, क्योंकि दो वेरिएबल हैं इसलिए हमने पार्शियल डिफरेंशिएशन लगाया है। तो डेवर अपान डेवर टी ऑफ v हो जाएगा A cos omega t minus k x. A बाहर कर दो, इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा? Minus omega sine omega t minus k x. ये विजिबल है ना व्हाट आई एम राइटिंग? हाँ ठीक है। तो ये माइनस चूंकि इनटू में है तो माइनस ए ओमेगा, और ये पूरा आपका ए से लेकर के पूरा ये वाई है, तो माइनस एक मिनट, ए, ए ओमेगा था यहाँ पर ना, ए ओमेगा था तो ये ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा, तो माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई, ये आपका एक्सेलरेशन है। ध्यान से देखिए, सिंपल हार्मोनिक मोशन में आप पढ़ चुके हैं, ये है वही चीज, वही वेव है, एस एच एम भी कर रही है, केवल लगातार आगे बढ़ रही है, इसलिए इसका नाम ऐसा रखा गया है। अब बताइए मैक्सिमम एक्सेलरेशन कब होता है? साइन तो गायब हो गया। मैक्सिमम एक्सेलरेशन कब होता है? हाँ, जब y is equal to A होगा। तो for maximum acceleration maximum alpha y is equal to A होना चाहिए, तो अल्फा मैक्स कितना हो जाएगा? माइनस ओमेगा स्क्वायर ए। तो ये आपका कंसेप्ट है, समझ में आया सब कुछ?